Hello dear students, welcome to the world CHEMISTAN. ये हमारा सॉल्यूशन चैप्टर का नाइन्थ वीडियो लेक्चर है। प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स में हमने ColligativeProperties को डिस्कस किया था, जिसमें हमने दो ColligativeProperties अब तक कर लिए हैं। उनमें फर्स्ट था अपना relative lowering in vapour pressure RLVP, and second जो हमने डिस्कस किया था वो था एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट। ये उसी सीक्वेंस में देखिए थर्ड अपना ColligativeProperty है जो कि आज हम अब डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे, ठीक है, DepressionInFreezingPoint. तो देखिए इसका भी जो हम यहाँ पे रीजन देते हैं, लाइक मैंने जो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का आपको लॉजिक बताया था, जो रीजन बताया था, वो किस पे बेस्ड था, वो relative lowering in vapour pressure पे बेस्ड था। तो यहाँ पे DepressionInFreezingPoint का जो कॉन्सेप्ट है वो भी किस पे बेस्ड है, वो भी जो अपनी फर्स्ट ColligativeProperty है RLVP relative lowering in vapour pressure, उसी के बेसिस पे हम यहाँ पे इसका भी एक्सप्लेनेशन देंगे, ठीक है। दोनों का ही रीजन एक्चुअली में वही है, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का भी रीजन आरएलवीपी है और DepressionInFreezingPoint का भी रीजन आरएलवीपी है। तो देखिए यहाँ पे फिर से कंडीशन वही है। कंडीशन में क्या है कि हमारे पास एक पहले प्योर सॉल्वेंट है, ठीक है, एक प्योर सॉल्वेंट जिसमें कि कोई भी सॉल्यूट प्रेजेंट नहीं है, और ये प्योर सॉल्वेंट कैसा है, वोलेटाइल नेचर का है, ठीक है। मतलब एक गिवन कंडीशन में इसके वेपर फॉर्मेशन पॉसिबल है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या ले, ले रखा है, एक प्योर सॉल्वेंट ले रखा है। अब इस प्योर सॉल्वेंट में हमने क्या किया, ऐड किया एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट, ठीक है। इसके अंदर हमने ऐड किया एक non volatile, non volatile solute, मतलब एक गिवन कंडीशन में जिसके पार्टिकल्स का वेपर फॉर्मेशन पॉसिबल नहीं है, ठीक है, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट। तो ये थोड़ा सा हम बिगर पार्टिकल्स कंसीडर कर लेते हैं, ये ग्रीन कलर में, ठीक है, ये रेड कलर में मैंने प्योर सॉल्वेंट के पार्टिकल्स बना रखे हैं। तो अब यहां से देखिए जो अपना सॉल्यूशन प्रिपेयर होगा, है ना, अब तो सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों मिल गए। ये एक सॉल्वेंट था प्योर सॉल्वेंट, उसके अंदर हमने एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल दिया। जैसे मैंने क्या किया, वाटर के अंदर NaCl डाल दिया, वाटर के अंदर यूरिया डाल दिया, वाटर के अंदर सुक्रोज डाल दिया, ठीक है। तो वो सब क्या है, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है। तो हमने प्योर <clears throat> सॉल्वेंट के अंदर एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला तो अभी ये क्या बन गया, ये एक सॉल्यूशन जनरेट हो गया, ठीक है, सॉल्यूशन बन गया। अब इस सॉल्यूशन में देखिए मैं बात करूं तो अब दोनों के पार्टिकल्स होंगे, ठीक है, ये रेड वाले भी पार्टिकल्स होंगे और उसके साथ साथ सरफेस पे अब कौन, ग्रीन पार्टिकल्स भी प्रेजेंट होंगे, इसमें कुछ रेड पार्टिकल्स होंगे और साथ साथ में इस पे ये ग्रीन वाले जो नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट पार्टिकल्स हैं ये भी प्रेजेंट होंगे। क्लियर? तो इसकी वजह से हमने क्या कहा था कि relative lowering in vapour pressure. अब यहाँ की कंडीशन में मैं बात करूं फर्स्ट कंडीशन में, तो यहाँ पे वेपर फॉर्मेशन क्या था, ज्यादा होता, ठीक है, यहाँ पे वेपर फॉर्मेशन ज्यादा होता, ठीक है। बट यहाँ की अगर मैं बात करूं इस कंडीशन की, सेकंड वाली कंडीशन की मैं बात करूं तो यहाँ पे वेपर फॉर्मेशन कम होता। क्यों कम होता? क्योंकि अब सरफेस पे क्या है, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट पार्टिकल्स भी आके बैठ गए हैं, तो जो वेपराइजेशन होगा वो कम हो जाएगा, जो वेपर प्रेशर बनेगा वो कम बनेगा, ठीक है। तो चलिए अब हम याद करते हैं, जैसे मैंने जब एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट बताया था तो वो बॉइलिंग पॉइंट की डेफिनेशन पे उसको डिस्क्राइब किया था। अब जरा हम फ्रीजिंग पॉइंट की डेफिनेशन को याद करें। किसी भी सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट या किसी भी लिक्विड का फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, जब उसका सॉलिड स्टेट और लिक्विड स्टेट क्या हो जाए, इक्विलिब्रिया अटेन कर ले, ठीक है, वो उसका फ्रीजिंग पॉइंट होता है। और फ्रीजिंग पॉइंट कौन सा टेम्परेचर है, जिसपे सॉलिड फेज का जो वेपर प्रेशर है वो लिक्विड फेज के वेपर प्रेशर के क्या हो जाता है, इक्वल हो, इक्वल हो जाता है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं फ्रीजिंग पॉइंट की, ठीक है, एफपी की, तो वो टेम्परेचर, वो टेम्परेचर जिसपे क्या हो जाए, ठीक है, जो सॉलिड फेज है, ठीक है, सॉलिड फेज का जो वेपर प्रेशर है और जो लिक्विड फेज है उसका वेपर प्रेशर है वो क्या हो जाए, दोनों इक्वल हो जाए, ठीक है। सॉलिड फेज का vapour pressure equal to liquid phase का वेपर प्रेशर, तो उस टेम्परेचर को ही हम क्या कहते हैं, उस सॉल्यूशन या उस लिक्विड का फ्रीजिंग पॉइंट कहते हैं। बॉइलिंग पॉइंट में हमने क्या कहा था, जब लिक्विड का वेपर प्रेशर किसके इक्वल हो जाता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाता है, तो वो उसका बॉइलिंग पॉइंट होता है। यहाँ पे भाई हम लिक्विड से किधर को जा रहे हैं, सॉलिड की तरफ को जा रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए जो फ्रीजिंग होगा, ठीक है, फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, जब लिक्विड का वेपर प्रेशर जब वो सॉलिड में गया तो एग्जैक्टली उस टाइम पे क्या, जब इक्विलिब्रिया अटेन हुई है तो लिक्विड का जो वेपर प्रेशर है वो सॉलिड के वेपर प्रेशर के इक्वल हो जाता है, ठीक है। इसको एक ग्राफ की हेल्प से चलिए समझते हैं। एक ग्राफ में हमने इसे लास्ट टाइम भी इस ग्राफ को ड्रॉ किया था, उसमें हमने एक पहले प्योर सॉल्वेंट का ग्राफ ड्रॉ करना है वेपर प्रेशर का। जब हमने उसके अंदर नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया तो उसका वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा, लोवर्ड हो जाएगा, तो वो ग्राफ बनाएंगे एक, ठीक है, और पीछे उसका फ्रीजिंग पॉइंट हम दिखाने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ग्राफ मैं ड्रॉ कर रहा हूं आपके लिए।
ये मैंने वेपर प्रेशर का एक्सेस लिया, ये टेम्परेचर का एक्सेस है, ठीक है, ये वाला एक्सेस अपना वेपर प्रेशर का है, ये टेम्परेचर का एक्सेस है। अब देखिए अगर मैं प्योर सॉल्वेंट के लिए मैं बात करूं, ठीक है, प्योर सॉल्वेंट, ये प्योर सॉल्वेंट सपोज करिए, तो प्योर सॉल्वेंट का कुछ वेपर प्रेशर इस तरीके से था ग्राफ, ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ाने पे वेपर प्रेशर क्या होता है, बढ़ता जाता है, तो वेपर प्रेशर कुछ पहले था, वहां से स्टार्ट हुआ, ये आगे गया, ये लिक्विड है, ये प्योर सॉल्वेंट है, ठीक है, ये सॉल्वेंट का ग्राफ था अपना। अब यही सॉल्वेंट सपोज करिए, अब उल्टा सोचिए, ठीक है, टेम्परेचर घटाते गए घटाते गए घटाते गए, अब इधर से इधर को आइए, टेम्परेचर कम कर रहे हैं, तो सॉल्वेंट जो कि लिक्विड फेज में था वो कूल होता गया, कूल होता गया, कूल होता गया, कूल होता गया, अब अचानक से आके एक टेम्परेचर पे क्या हो जाएगा, वो फ्रीज होगा, है ना, कोई तो टेम्परेचर होगा भाई जब उसका फ्रीजिंग पॉइंट आ गया होगा, ठीक है, जैसे वाटर है तो वाटर जब घटते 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 टेम्परेचर कम करते गए तो वाटर का टेम्परेचर जब कितने पे पहुंचा, जीरो डिग्री सेल्सियस पे पहुंचा, तो वो क्या हो गया, यहाँ पे एक फ्रो है ना, फ्रीजिंग का फिनोमिना स्टार्ट हो गया। तो यहां से अब देखिए जो वेपर प्रेशर है वो अचानक से क्या हो जाएगा, डाउन हो जाएगा। बात समझ रहे हैं, क्योंकि भाई अब सॉलिड फेज में आ गया, सॉलिड फेज में अचानक से जो वेपर प्रेशर होगा वो डिक्रीज हो जाएगा। बात समझ रहे हैं। तो ये जो मीटिंग पॉइंट है, ये कौन सा मीटिंग पॉइंट है, ये लिक्विड फेज का और ये सॉलिड फेज का। यहाँ पे ये वाला पॉइंट क्या है, यहाँ पे फ्रोजन सॉल्वेंट इसको बोल सकते हैं ना, फ्रोजन सॉल्वेंट। यहाँ पे वो जो सॉल्वेंट था वो फ्रीज कर गया, अब इसके पीछे क्या है, ये सॉलिड स्टेट है, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, हम इसके लिए डिस्क्राइब कर रहे हैं, देखिए कैसे, उस फिनोमिना से जहां पे हमने लोअरिंग इन वेपर प्रेशर की बात की थी। अब हमने कहा अब सपोज करिए इस प्योर सॉल्वेंट के अंदर नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल दिया, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल दिया तो उस पूरे सॉल्यूशन का जो वेपर प्रेशर होता है, जो वेपर प्रेशर होता है वो क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। तो अब ध्यान दीजिए, अगर इस प्योर सॉल्वेंट की बारे में बात करूं तो इसके अंदर जब नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला होगा तो इसका वेपर प्रेशर क्या हो गया होगा, नीचे आ गया होगा, ठीक है। तो नीचे आ गया तो देखिए अब जब ये नीचे आ जाएगा ग्राफ, तो इस ग्राफ को क्या करेगा, जब ये ग्राफ नीचे आ जाएगा तो इस ग्राफ को कुछ पीछे की साइड में मीट करेगा, है ना, मतलब कंडीशन कुछ ऐसी होगी, ये कंडीशन, बात समझ रहे हैं। प्योर सॉल्वेंट के अंदर जब नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला तो उसका वेपर प्रेशर डिक्रीज हो गया। अब उसको अगर सपोज करिए ये वाले वेपर प्रेशर को इस सॉलिड स्टेट के वेपर प्रेशर के इक्वल पहुंचना है तो ग्राफ कहाँ मीट करेगा, इस पॉइंट पे नहीं मीट करेगा, ये कुछ पीछे मीट करेगा, ठीक है। ये वाला ग्राफ हम किसके लिए बना रहे हैं, सॉल्यूशन के लिए बना रहे हैं। एक बार वापस से मैं बता रहा हूँ, प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर ज्यादा था, सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कम हो गया। तो अब ये वाला ग्राफ तो इस ग्राफ को, ये सॉलिड स्टेट के ग्राफ को, ठीक है, कहाँ मीट कर रहा था, यहाँ पे मीट कर रहा था। बट अब ये जब वेपर प्रेशर कम हो गया तो ये ग्राफ कहाँ मीट करेगा, कुछ पीछे मीट करेगा। पहले देखिए फ्रीजिंग पॉइंट क्या था, पहले फ्रीजिंग पॉइंट ये था, ठीक है, पहले फ्रीजिंग पॉइंट कौन सा था, ये वाला टेम्परेचर था जब उस लिक्विड का वेपर प्रेशर सॉलिड के वेपर प्रेशर के इक्वल था, ये मीटिंग पॉइंट, यही तो फ्रीजिंग पॉइंट है। ठीक है, अब नया फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो गया, देखिए नया फ्रीजिंग पॉइंट कुछ पीछे चला गया, बात समझ रहे हैं। तो अगर मैं पहले वाले फ्रीजिंग पॉइंट को बोलूं कि ये टी एफ नॉट था, ठीक है, ये वाला फ्रीजिंग पॉइंट क्या था, ये टी एफ नॉट था, तो अब नया फ्रीजिंग पॉइंट यहाँ पे कुछ आ गया टी एफ, बात समझिए। तो यही हो गई लोवरिंग। देखिए ये जो बीच का जो ये डिक्रीमेंट आया, ठीक है, ये फ्रीजिंग पॉइंट इतने से घट के यहाँ पे चला गया, कुछ पीछे चला गया, ठीक है, तो जो ये लोवरिंग आया यही क्या है, DepressionInFreezingPoint, जिसको हम क्या बोल सकते हैं, ये डेल्टा टी एफ है। क्लियर है, डेल्टा टी एफ लोवरिंग हो गई फ्रीजिंग पॉइंट में, या बोले तो डिप्रेशन आ गया फ्रीजिंग पॉइंट में। तो यही होता है कि जब किसी भी प्योर सॉल्वेंट के अंदर एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल देते हैं तो उसका जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो डिप्रेस हो जाता है। ठीक है, जैसे मैं क्या करूं, मैं वाटर लूं, वाटर के अंदर कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल दूं तो उसका फ्रीजिंग पॉइंट जीरो से भी कुछ पीछे चला जाएगा। ठीक है, माइनस में चला जाएगा, like minus zero point one six, minus zero point five, minus one, minus two, वो डिपेंड करेगा कितने नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल आपने उसके अंदर ऐड किए हैं, क्योंकि ColligativeProperties किस पे डिपेंड करती हैं, only number of solute particles पे डिपेंड करती हैं। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे डिप्रेशन ला सकते हैं किसी भी सॉल्यूशन के अंदर, ठीक है, उसकी फ्रीजिंग पॉइंट में। तो यहाँ पे देखिए, अब अगर मैं बात करूं ये DepressionInFreezingPoint, तो just like elevation in boiling point, ये भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोलैलिटी के। जो ये डेल्टा टी एफ की वैल्यू होती है, डेल्टा टी एफ, ये भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोलैलिटी ऑफ द सॉल्यूशन। यहाँ पे भी हम इस प्रोपोर्शनैलिटी को हटाएंगे तो जैसे वहां के बी लिखा था वैसे ही यहाँ पे प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट के एफ लिखते हैं। ठीक है, delta T F is equal to K F into M. यहाँ पे के एफ क्या है, के एफ को molal freezing point depression constant बोलते हैं। ठीक है, के एफ बोला जाता है molal, molal freezing point, freezing point depression constant, depression constant. अब जैसे देखिए केबी का एक नाम था इबिलियोस्कोपिक कांस्टेंट, वैसे केएफ का भी एक नाम और है cryoscopicConstant. Molal freezing point depression constant तो बोलते ही हैं, और इसका एक और नाम है जिसको हम बोलते हैं cryoscopicConstant. तो ये भी ध्यान में रखिएगा, क्रायोस्कोपिक, cryoscopicConstant. ठीक है, एम, एम तो आपको पता ही है, मोलैलिटी, ठीक है, मोलैलिटी, मोल पर केजी, क्लियर है। तो ये अपना है डेल्टा टी एफ का formula, just like delta TB, ठीक है। डेल्टा टीबी क्या था, केबी इंटू एम था, डेल्टा टी एफ क्या है, के एफ इंटू एम है। अब यहाँ पे भी देखिए हम जस्ट जैसे वहां पे के बी की वैल्यू निकाली थी, वैसे हम यहाँ पे के एफ की वैल्यू भी निकाल सकते हैं बाय अ फॉर्मूला, ठीक है। और के एफ की वैल्यू अलग अलग सॉल्वेंट के लिए अलग अलग होगी, वो तो हमें पता ही है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए अगर मैं बात करूं कि के एफ की, तो के एफ के लिए जस्ट लाइक के बी जैसे हमने फॉर्मूला लिखा था, ठीक है, वहां क्या लिखा था, मारुति का square divided by thousand into delta vaporisation H, है ना, एम आर टी बी का square divided by delta vaporisation H और नीचे इंटू थाउजेंड और आता था। वैसे सिमिलर देखिए यहाँ पे भी के एफ के लिए फॉर्मूला है, के एफ अगर हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो के एफ के लिए फॉर्मूला क्या है, K F is equal to वही है एम आर टी एफ का स्क्वायर, वहां टी बी स्क्वायर था, यहाँ टी एफ स्क्वायर है, मारुति है, मैंने कहा था याद कर सकते हैं, डिवाइडेड बाय थाउजेंड इंटू वहां डेल्टा वेपराइजेशन एच आता था, तो यहाँ तो भाई क्या है, यहाँ पे लिक्विड सॉलिड के बीच का, तो सॉलिड लिक्विड में जाएगा तो वो फ्यूजन का एक तरीके से प्रोसेस है, रिवर्सली बोले तो हीट ऑफ एक्सचेंज तो दोनों तरफ से सेम ही होना है, ठीक है। तो यहाँ लिखते हैं हम delta F U S H, fusion की एंथैल्पी, ठीक है। तो ये के एफ का फॉर्मूला होता है, जस्ट सिमिलर है ये किस फॉर्मूले के, जो के बी का फॉर्मूला हमने लिखा हुआ था। यहाँ पे भी वैल्यूज रखेंगे तो आप वाटर का जो के एफ का वैल्यू है वो गेन कर सकते हैं। मैंने लास्ट टर्न पे कहा था कि के बी के एफ की वैल्यू आपको वाटर के लिए याद रखनी है, ठीक है। तो मैं कुछ सॉल्वेंट के लिए यहाँ पे के एफ की वैल्यू लिख देता हूँ, ठीक है। बाकी तो बाकी अदर सॉल्वेंट के लिए क्वेश्चन में गिवन होता है, बट वाटर के लिए कभी कभी गिवन नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ देखिए वाटर के लिए अगर मैं बात करूं एच टू ओ के लिए, तो एच टू ओ का जो फ्रीजिंग पॉइंट है, ठीक है, जीरो डिग्री सेल्सियस या 273 केल्विन, ठीक है, उस पर इसका के एफ जो होता है, के एफ होता है 1.86, यूनिट वही पुरानी यूनिट है केल्विन, और ये मोलैलिटी उधर बोलो तो केल्विन पर मोलैलिटी, ठीक है, केल्विन पर मोलैलिटी। और ये मोल पर केजी लिखूं तो केजी उधर जाएगा डिवाइड में, मोल जाएगा नीचे, तो मोल ऊपर आएगा तो इनवर्स हो जाएगा। इसका एक और यूनिट हमने क्या बोला था, जैसे केबी की यूनिट बोली थी केल्विन किलोग्राम पर मोल हो जाएगा ऐसा, ठीक है, बिल्कुल वो केबी वाली यूनिट के जैसा ही है, सेम। इसके अलावा देखिए इथेनॉल की बात करूं, C two H five O H की मैं बात करूं, इसका फ्रीजिंग पॉइंट 155.7 केल्विन होता है, ठीक है, 0.7 केल्विन, 1.99 इसके के एफ की वैल्यू है। इसके अलावा देखिए बेंजीन की मैं बात करूं, बेंजीन सी सिक्स एच सिक्स, तो बेंजीन का जो फ्रीजिंग पॉइंट है 278.6 केल्विन है और इसके लिए 5.12, बहुत सारे क्वेश्चन में ये भी देखने को मिलेगा आपको, ठीक है, यूनिट सबकी वही है, केल्विन पर मोलैलिटी, केल्विन पर मोलैलिटी।
ठीक है, तो ये अपना क्या होता है, यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट भी ध्यान रखिए, वाटर से कम फ्रीजिंग पॉइंट है इथेनॉल का, इसका भी आगे एक कॉन्सेप्ट अभी देखने को आपको मिलने वाला है। क्लियर। अब ध्यान दीजिए, कुछ ये DepressionInFreezingPoint के छोटे से एप्लीकेशंस हैं जो आपको आ, समझने हैं। ठीक है, जैसे एक एंटी फ्रीज सॉल्यूशन होता है, ये कॉन्सेप्ट I hope आपको क्लियर हो गया होगा। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो एक स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं ये ऊपर वाले कॉन्सेप्ट का, ठीक है, और प्लस फिर ये नीचे वाले कॉन्सेप्ट का। ठीक है, ये ग्राफ की हेल्प से आप अगर इसको समझेंगे तो ज्यादा इजीली समझ में आएगा। क्लियर। तो चलिए देखिए, एक सॉल्यूशन होता है उसको समझते हैं हम, एंटी फ्रीज सॉल्यूशन क्या होता है। ठीक है, उसके बाद फिर हम कुछ कॉन्सेप्ट्स को देखिए आगे न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। मेन जो टॉपिक है ये न्यूमेरिकल्स का ही टॉपिक है, मोस्टली इससे न्यूमेरिकल्स ही आते हैं। ठीक है, तो समझिए, देखिए एंटी फ्रीज सॉल्यूशन क्या होता है। एंटी फ्रीज सॉल्यूशन, देखिए हम बहुत सारे हैवी व्हीकल्स की बात करें, लाइक कार हो गया और भी बहुत सारे व्हीकल्स जिनमें क्या होता है इंजन्स काफी हीट हो जाते हैं। ठीक है, इंजन्स भाई वर्कआउट करते हैं तो काफी हीट हो जाते हैं, तो उनको कूल डाउन करने की जरूरत पड़ती है, उसके लिए हम कूलेंट्स का यूज करते हैं। ठीक है, और वहां पे भाई कूलेंट्स को भी फिर वापस से रेगुलेट करने के लिए हमें रेडिएटर्स की जरूरत होती है। ठीक है, तो अगर आपने नाम सुना हो तो क्या होते हैं व्हीकल्स में क्या लगे होते हैं, रेडिएटर्स लगे होते हैं। ठीक है, कार वगैरह में आपने I think radiator का नाम सुना हो, रेडिएटर, ठीक है, रेडिएटर्स व्हीकल्स में होते हैं। तो रेडिएट रेडिएटर्स में क्या प्रेजेंट होता है, वाटर प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो अब सपोज करिए यहाँ पे जैसे हम नॉर्मल कंडीशन में कार ड्राइव करते हैं तो इतना ज्यादा टेम्परेचर, इतना कम टेम्परेचर नहीं होता है, इवन अगर विंटर सीजन में भी चले जाए तो इतना कम टेम्परेचर नहीं होता है कि उस वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट हमें अटेन हो, मतलब रेडिएटर का जो वाटर होता है वो यहाँ पे फ्रीज नहीं होता है। बट अगर बहुत ही कोल्ड कंट्रीज में चले जाएं, ठीक है, तो कोल्ड कंट्रीज में क्या है, कभी-कभी जो टेम्परेचर है वो जीरो से भी कम आता है, तो जीरो से भी अगर कम टेम्परेचर है तो वहां पे अगर सपोज करिए रेडिएटर में जो वाटर प्रेजेंट है वो क्या हो जाएगा, वो फ्रीज हो सकता है। ठीक है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए जो वाटर है जो कि रेडिएटर में प्रेजेंट है, ठीक है, व्हीकल के रेडिएटर में प्रेजेंट है, तो उसके हमें फ्रीजिंग पॉइंट को डिप्रेस करना होगा ताकि जब वहां पे जो टेम्परेचर है वो जीरो से नीचे जाए तो भी वाटर फ्रीज ना हो। समझिए, अगर मैंने क्या किया, जो वाटर है उसका फ्रीजिंग पॉइंट कुछ टेक्निक लगा के उसको डिप्रेस कर दिया, ठीक है, अभी अभी हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा DepressionInFreezingPoint का, तो वाटर का अगर मैं जो फ्रीजिंग पॉइंट है उसको मैं डिप्रेस कर पाऊं तो फिर वो जीरो केल्विन पे क्या होगा, वो सॉरी जीरो डिग्री सेल्सियस पे वो फ्रीज नहीं होगा। बात समझ रहे हैं? तो यहाँ पे देखिए हम क्या करते हैं, वाटर के अंदर क्या ऐड कर देते हैं, इथाइलिन ग्लाइकॉल ऐड कर देते हैं। ठीक है, वाटर के अंदर प्लस हम साथ में क्या ले लेते हैं, इथाइलिन इथाइलिन ग्लाइकॉल, ठीक है, इथाइलिन ग्लाइकॉल सबने सुना होगा, डाईहाइड्रिक अल्कोहल होता है, C H two O H, C H two O H इस तरीके का, ठीक है, इसको बोलते हैं शॉर्ट में ईजी, इथाइलिन ग्लाइकॉल, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं हम वाटर के साथ मिक्स कर देते हैं और इससे क्या होता है, अब ये जो वाटर का जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो फ्रीजिंग पॉइंट गेट्स लोअर्ड, ठीक है, फ्रीजिंग पॉइंट गेट्स लोअर्ड या डिप्रेस्ड, ठीक है, लोअर्ड और डिप्रेस्ड। तो आप बात समझ गए होंगे कि भाई फ्रीजिंग पॉइंट अब लोअर हो जाएगा, डिप्रेस हो जाएगा। तो अब जब वाटर को जीरो पे फ्रीज होना था, अब वो वाटर जीरो डिग्री सेल्सियस पे फ्रीज नहीं होगा, उसका जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो डिप्रेस होके पीछे आ जाएगा और पीछे आ जाएगा तो अब वहां पे जो रेडिएटर है उसका जो वाटर है वो फ्रीज नहीं होगा। क्लियर है? अब यहाँ पे फ्रीजिंग पॉइंट को और रेगुलेट कर सकते हैं, कैसे, इसके अमाउंट को रेगुलेट करके, ठीक है। इथाइलिन ग्लाइकॉल भाई अपना डिजायर्ड अमाउंट में डालें कि कितना चेंज लेके आना है अपने को, फ्रीजिंग पॉइंट जीरो से घटा के माइनस पॉइंट फाइव लाना है या माइनस वन लाना है या माइनस टू लाना है, ठीक है, बात समझ रहे हैं। तो इस तरीके से एंटी फ्रीज सॉल्यूशंस का यूज किया जाता है रिक्वायर्ड कंडीशंस के बेसिस पे। इसके अलावा देखिए जितने भी कोल्ड कंट्रीज हैं उनमें क्या होता है, रोड पे आइस जमा हो जाती है, ठीक है। तो उस पर हम क्या करते हैं, कॉमन सॉल्ट NaCl या कैल्शियम क्लोराइड CaCl2 का यूज करते हैं to clear the snow on the roads, क्योंकि उनको डालने से क्या होगा, जो स्नो है उसका फ्रीजिंग पॉइंट पीछे चला जाएगा। तो जो वहां पे प्रीवेलेंट टेम्परेचर है, जो वहां पे टेम्परेचर अभी प्रेजेंट होता है, उस पे फिर वो जो स्नो है वो फ्रीज स्टेट में नहीं रह पाएगा, क्योंकि उसका फ्रीजिंग पॉइंट और पीछे चला गया है। तो इन कोल्ड कंट्रीज, ठीक है, हम बोल सकते हैं इन कोल्ड कंट्रीज क्या यूज करते हैं, ठीक है, जो हमारा रोड पे, ठीक है, आइस पड़ा हुआ है उसमें हम किसकी स्प्रेडिंग कर देते हैं, उसके अंदर हम स्प्रेडिंग कर देते हैं कॉमन सॉल्ट NaCl, ठीक है, और CaCl2 की, ठीक है। तो इस कॉन्सेप्ट की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, फिर वहां पे भी आइस का जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो नीचे ला सकते हैं, तो फिर वाट, जो वाटर है वो फ्रीज नहीं हो सकता है टू फॉर्म आइस। क्लियर है? तो वहां पे फिर वो जो स्नो है उसको इजिली हम वहां से रिमूव कर सकते हैं। क्लियर? चलिए अब देखिए हम कुछ यहाँ पे न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर लेते हैं, कुछ एग्जांपल्स आपके लिए, ठीक है। मैं यहाँ पे सॉल्व करता हूँ दो तीन, आप वीडियो को पॉज करेंगे और एक बार खुद क्वेश्चन को ट्राई करके देखेंगे, ठीक है। ये अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, वीडियो को एक बार पॉज करिए और एक बार खुद ट्राई करके देखिए, ठीक है। क्वेश्चन को समझिए कैसे सॉल्व करेंगे।
चलिए देखिए मैं करता हूं, two elements A and B form compounds having molecular formula AB2 and AB4। AB दो एलिमेंट हैं जो कि दो तरह के कंपाउंड बना रहे हैं, AB2 भी बना रहा है, ठीक है, और AB4 भी बना रहा है, मतलब दो कंडीशन हो गई। अब देख ध्यान दीजिए नीचे क्या बोल रहा है, when dissolve in 20 gram of benzene, यहाँ पे सॉल्वेंट क्या लिया उसने, 20 ग्राम बेंजीन का लिया, ठीक है। 1 gram of AB2 lowers the freezing point by 2.3 kelvin. जब मैंने क्या किया, इसका एक ग्राम डाला तो इसके फ्रीजिंग पॉइंट में कितने का डिप्रेशन आया, ठीक है, 2.3 केल्विन का। जबकि अगर मैंने AB2 का, AB4 का 1 ग्राम डाला तो उसने कितना फ्रीजिंग पॉइंट लोअर किया, 1.3 केल्विन। मतलब दो कंडीशन हमें बनानी पड़ेगी। अब कहता है calculate the atomic mass of A and B. इस AB2, AB4 में A और B का एटॉमिक मास क्या रहा होगा। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या है, बेंजीन के लिए KF भी दिया हुआ है, ठीक है। अब दोनों कंडीशन से हम दो इक्वेशंस को गेन कर सकते हैं, दो इक्वेशन होंगे, ठीक है, और उसमें दोनों के मोलर मास क्या होंगे, अननोन होंगे, तो दो अननोन भी वहां पे प्रेजेंट होंगे, दो इक्वेशन दो अननोन, वहां से हम क्या कर सकते हैं, इजिली ए और बी की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए मैं एक बार AB2 के लिए लिखूंगा, फिर AB4 के लिए लिखूंगा, I hope आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो फॉर AB2 देखिए, फॉर AB2 compound के लिए अगर मैं देखूं तो फॉर्मूला वही लगाऊंगा, क्या, delta TF is equal to KF into M, ठीक है, delta TF is equal to KF into M. तो डेल्टा TF कितने की लोअरिंग आई थी जब AB2 हमने डाला था, 2.3 केल्विन की, 2.3 केल्विन की लोअरिंग आई थी, is equal to KF for benzene देखिए दिया हुआ है 5.1 इंटू मोलैलिटी, मोलैलिटी अब देखिए मोल पर किलोग्राम, मोल क्या लिखूंगा, mass divided by molar mass. Mass कितना लिया हुआ था हमने, 1 ग्राम ऑफ AB2, मास हो गया। मोलर मास हमें नहीं पता है, molar mass M A B two, यही तो निकालना चाहते हैं। मोल हो गया ये, mass divide by molar mass divided by mass of solvent in KG, 20 gram benzene है, किलोग्राम में बदलेंगे, डिवाइड बाय 1000। यहां से ध्यान दीजिए क्या निकल जाएगा, एम ए बी टू, ठीक है, M A B two molar mass A B two पूरे कंपाउंड का मोलर मास यहां से मिल जाएगा आपको, ठीक है, बात समझ गए। फिर ऐसे देखिए फॉर ए बी फोर करेंगे ऐसे ही सिमिलरली, ये अभी मैं वैल्यूज आपको डायरेक्टली लिख दूंगा, ठीक है, पहले कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। For A B two, sorry for A B four, A B four के लिए लिखूंगा मैं क्या, delta T F is equal to K F into M. अब यहाँ पे डेल्टा टी एफ कितना था, lowered by 1.3 kelvin, 1.3 is equal to K F तो वही है 5.1 इनटू अब मास कितना, इसका भी वन ही ग्राम लिया था, इसका molar mass M A B four मान लेते हैं, एम ए बी फोर, ठीक है, डिवाइडेड बाई फिर से बेंजीन तो उतना ही है, ठीक है, ट्वेंटी ग्राम में ही, तो ट्वेंटी डिवाइडेड बाई थाउजेंड। अब यहाँ से देखिए आप कैलकुलेशन करके ये एम ए बी फोर को कैलकुलेट कर सकते हैं, एम ए बी फोर को यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं, क्लियर। अब देखिए यहाँ जो वैल्यूज आती हैं आप कैलकुलेशन करिएगा, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं। एम ए बी टू आता है यहाँ से one one zero point eight seven, M A B four यहाँ से आता है, ठीक है, one nine six point one five, clear. ये दोनों के पूरे पूरे कंपाउंड के मोलर मास। अब देखिए इसको मैं ब्रेक करके लिख सकता हूं, ठीक है, ब्रेक करके कैसे, एम ए बी टू का मतलब क्या हुआ, molar mass A B two का मतलब क्या हुआ, ए का मोलर मास, ठीक है, ए का मोलर मास सपोज करिए ए मान लिया, बी का मोलर मास टू बी है ना, दो मोल बी के थे तो टू इंटू बी, ए का मोलर मास ए था, बी का मोलर मास बी था, ठीक है, क्लियर है। और ये total A plus two B का मोलर मास किसके इक्वल है, ये इक्वल है किसके, one one zero point eight seven. ये इक्वेशन वन बन गया, बात समझ गए, ये हो गया अपना इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। ऐसे देखिए एम ए बी फोर का मतलब क्या हो गया, एम ए बी फोर का मतलब कि ए प्लस फोर बी की वैल्यू किसके इक्वल है, one nine six point one five. ये इक्वेशन नंबर टू हो गया। बस अब माइनस कर दीजिए, देखिए equation one two minus one कर दो, इक्वेशन टू माइनस वन कर दो, तो देखिए ए माइनस ए चला गया जीरो, ठीक है, four B minus two B तो टू बी बचा, two B equal to this minus this, ये घटाएंगे तो कितना आ जाएगा eighty five point two eight, eighty five point two eight. यहाँ से देखिए बी निकल गया, बी की वैल्यू आ गई फोर्टी सिक्स पॉइंट, ठीक है, forty two point six four, forty two point six four, ठीक है, क्लियर। अब बी मिल गया, ये बी ही तो क्या है, बी का मोलर मास है, ठीक है। ऐसा ही अब ए इसमें रख दें, किसी भी इक्वेशन में रख दें तो ए निकल जाएगा। तो अगर इस इक्वेशन में उठा के मैंने सपोज करिए बी पुटअप कर दिया तो ए की वैल्यू यहाँ से निकल जाती है, आप कैलकुलेशन कर सकते हैं, ए की वैल्यू आ जाती है twenty five point five nine. किसी भी इक्वेशन में पुट कर दीजिए, ठीक है, दोनों में से ए की वैल्यू आ जाएगी, क्लियर। तो ये हमारे पास क्या था, ए और बी का मोलर मास मिल गया। I hope बात समझ गए होंगे, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा आपको क्वेश्चन का। तो क्वेश्चन का अगर कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है तो चलिए हम चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में देखिए क्या बोलता है, वीडियो को पॉज करिए, खुद से एक बार ट्राई करिए, ठीक है। ये है क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका, क्वेश्चन को पढ़िए एक बार ध्यान से, ठीक है।
तो ध्यान दीजिए इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, the molal freezing point depression constant of benzene is, पहले सबसे पहले उसने क्या दे दिया, Kf की वैल्यू दे दी 4.9। अब भाई क्वेश्चन में जैसा गिवन है वैसा ही लिखेंगे, अपने मन से कुछ नहीं लिखना है, ठीक है, नहीं दिया हुआ है तो दिमाग लगाएंगे, ठीक है। Selenium exist as a polymer of type SCX, ऐसा सेम न्यूमेरिकल मैंने एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट में भी करवाया था, जहां सल्फर का हमसे मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पूछा गया था, ठीक है। तो देखिए कुछ उसी टाइप का ये भी क्वेश्चन है कि selenium exist as a polymer of type SeX, ये एक्स हमें नहीं पता है भाई, SC2 होगा, SC4 होगा, SC8 होगा, क्या होगा वो नहीं पता है हमें। कहता है when 3.26 gram of selenium is dissolved in 226 gram of benzene, the observed freezing point is that much degree Celsius lower than pure benzene. इतने से freezing point lower हो गया। Deduce the molecular formula of selenium, वही बताना है यहाँ पे SC4 होगा, SC8 होगा, क्या होगा। तो सिंपल देखिए मैं क्या करूं, मैं पहले पूरे SCX का मोलर मास निकालूं, उसमें एक सेलेनियम के एटॉमिक मास से डिवाइड कर दूं, तो यहाँ पे X की वैल्यू क्या होनी है वो हमें पता चल जाएगी। तो सिंपल हम चलते हैं किस पे, अपने फॉर्मूले delta TF is equal to KF into M के ऊपर। डेल्टा TF देखिए मैंने कहा था डिफरेंस, डिफरेंस तो केल्विन पे ले डिग्री सेल्सियस पे ले एक ही बात है, उसमें आपको टेंशन नहीं लेना है कि इस डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बदल लिया जाए, वो केल्विन स्केल पे भी उतना ही टेम्परेचर का डिफरेंस आता है, ठीक है। तो डेल्टा TF की वैल्यू कितनी है, 0.112 इक्वल टू Kf, Kf for benzene दिया हुआ है 4.9 इंटू मोलैलिटी, मोलैलिटी ठीक है, mass divided by molar mass, पहले मोल लिख लें, तो मास कितना है 3.26 ग्राम किसका है, सेलेनियम का है, 3.26 ग्राम। अब divided by molar mass of selenium का जो कंपाउंड था molar mass of SCX, वो हमें तो पता ही करना है, ठीक है, divided by mass of solvent in KG 226 gram benzene है, 226 डिवाइडेड बाय 1000। यहां से देखिए मोलर मास निकल के आ जाएगा किसका, सेलेनियम का। ये कैलकुलेशन करेंगे आप, ठीक है, ये कैलकुलेशन करेंगे तो देखिए सीधा सीधा मैं आपको मोलर मास लिख रहा हूं, ठीक है, मैं कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूं। मोलर मास ऑफ यहाँ देखिए S C X, S C X वो कितना आ जाएगा इस पूरे कैलकुलेशन के बाद 632, ठीक है, ग्राम पर मोल। अब ध्यान दीजिए ये पूरे कंपाउंड पूरे SCX का मोलर मास था, तो अब एक SCX से मैं यहाँ पे डिवाइड कर दूं, ठीक है, तो जो फॉर्मूला बन जाएगा उसके लिए मुझे n कितना होगा, यहाँ x कितना होगा, तो x की वैल्यू निकालनी है, तो जो भी टोटल मास था कंपाउंड में 632 डिवाइड कर दूं एक सेलेनियम के मास से 78.8 से, तो अप्रोक्सीमेटली देखिए ये वैल्यू आ जाएगी 8। तो हम फॉर्मूला क्या बोलते हैं, जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है यहाँ पे SCX का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो बनता, ठीक है, वो क्या हो जाता है यहाँ पे Se8 हो जाता। क्लियर है? चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे।
ये लास्ट क्वेश्चन होगा, ठीक है। इसके अलावा आपको फिर बुक से प्रैक्टिस कर सकते हैं और भी हम आगे क्वेश्चंस फर्दर लेक्चर्स में करने वाले हैं, ठीक है। देखिए थर्ड क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, 1.02 ग्राम ऑफ यूरिया। क्वेश्चन को पॉज करके आप एक बार खुद से पढ़ लीजिए, ठीक है। देखिए क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, 1.02 gram of urea when dissolved in that, that much gram of certain solvent decreases its freezing point by that much Kelvin. जब इतने ग्राम यूरिया को डिसॉल्व किया इतने ग्राम सॉल्वेंट के अंदर, तो फ्रीजिंग पॉइंट में इतने का डिप्रेशन आया। अब कहता है एक दूसरी कंडीशन लेता है कि 1.6 ग्राम ऑफ अननोन कंपाउंड, पहली बार यूरिया लिया था, दूसरी बार उसने एक अननोन कंपाउंड का यूज किया, वो कंपाउंड हमें पता नहीं है, ठीक है। तो when 1.6 gram of unknown compound when dissolved in 86 gram of same solvent, उसी सॉल्वेंट के अंदर हमने 86 ग्राम सॉल्वेंट लिया हुआ था और उसके अंदर 1.6 ग्राम अदर कंपाउंड डिसॉल्व किया, तो DepressionInFreezingPoint इतने का है। पहली कंडीशन में इतने का फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन था, दूसरे कंडीशन में इतने का फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन था। आप कैलकुलेट करने को बोल रहा है हमें molar mass of the unknown compound, इस अननोन कंपाउंड का मोलर मास क्या रहा होगा। तो देखिए यहाँ पे हमें क्या है, एक सर्टेन सॉल्वेंट दे रखा है, मतलब सॉल्वेंट हमें यहाँ पे नोन नहीं है, मतलब हमें उस सॉल्वेंट का यहाँ पे देखिए केएफ भी नहीं दे रखा है। तो एक काम कर सकते हैं हम, पहली वाली कंडीशन में सब कुछ पता है, वहां से केएफ कैलकुलेट करें और दूसरी वाली कंडीशन में उस केएफ की वैल्यू रख के मोलर मास निकाल दें अननोन कंपाउंड का, ऐसा काम कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर ऐसा करते हैं कि पहली वाली कंडीशन फ्रॉम, ठीक है, कंडीशन वन, कंडीशन वन जो पहला कंडीशन हमें ऊपर दिया हुआ था वहां पे लगाते हैं हम delta T F is equal to K F into M. या आप दोनों की के एफ की वैल्यू को क्या कर सकते हैं, इक्वेट भी कर सकते हैं, एक ही इक्वेशन में काम चल जाएगा, ठीक है। मैं यहाँ से पहले के एफ निकाल के फिर दूसरे में रखूंगा, या आप दोनों की के एफ को इक्वेट कर दीजिए, वहां से भी क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। तो ध्यान दीजिए डेल्टा टी एफ पहली कंडीशन में कितना था, 0.211 इक्वल टू के एफ हमें नहीं पता है, मोलालिटी लिखूंगा, मास कितना है 1.02, यूरिया का मोलर मास कितना होता है 60, N H two C O N H two, ठीक है, divided by mass of solvent कितना है इन केजी रखना होता है 98.5 डिवाइडेड बाय 1000। यहां से देखिए आपको के एफ मिल जाएगा, मैं के एफ की डायरेक्ट वैल्यू यहां से लिख रहा हूं, आएगा ये 1.22 केल्विन किलोग्राम पर मोल, ठीक है, या केल्विन पर मोलैलिटी बोल लीजिए। अब फ्रॉम कंडीशन 2 पे देखिए यही के एफ रखूंगा, फ्रॉम कंडीशन 2, कंडीशन 2, ठीक है, दूसरी कंडीशन में देखिए यही के एफ की वैल्यू का यूज करते हैं। अब delta T F is equal to K F into M, यहाँ डेल्टा टी एफ कितना है 0.34 इज इक्वल टू, अब तो के एफ मिल चुका है 1.22, मोलैलिटी मोल निकालूंगा 1.6 mass divide by molar mass unknown compound का पता ही करना है, कैपिटल एम रहने देते हैं, divide by mass of solvent 86 gram था इन केजी डिवाइड बाय 1000 हो गया। यहाँ से देखिए आप मोलर मास कैलकुलेट कर सकते हैं इजीली, ठीक है। उस सॉल्यूट का मोलर मास क्या था, तो देखिए आप कैलकुलेशन करिएगा 66.76 आएगा ये, 66.76 ग्राम पर मोल। I hope आपको ये सारी बातें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। यही कॉन्सेप्ट था DepressionInFreezingPoint का कि किसी भी प्योर सॉल्वेंट के अंदर अगर नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को ऐड करते हैं तो उसका फ्रीजिंग पॉइंट क्या हो जाता है, डिप्रेस हो जाता है। क्लियर? तो हम अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे fourth and last colligative property osmotic pressure के बारे में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, टेक केयर।